नमस्कार, कक्षा आठ, एक्सरसाइज तीन पॉइंट एक का चौथा प्रश्न हम करने जा रहे हैं। हमें एक तालिका दी गई है। तालिका में कुछ आकृतियाँ दी गई हैं। देखिए, कुछ बहुभुज हैं जिनकी भुजाएँ हैं। इसमें तीन भुजाएँ, इसमें चार भुजाएँ, इसमें पाँच, इसमें छः। हर बहुभुज के कोणों का योगफल हमें बताया गया है। देखिए, त्रिभुज है तो इसके कोणों का योगफल है 180 डिग्री। यदि चतुर्भुज है तो उसके कोणों का योग है दो गुना एक सौ अस्सी यानी तीन सौ साठ। अब दो को हमने लिखा है चार माइनस दो। ये चार कहाँ से आया? जो उसकी भुजाओं भुजाओं की संख्या है। पाँच भुजाएँ हैं तो पंचभुज के कोणों का योग हो गया पाँच माइनस दो गुना एक सौ अस्सी। छह भुजाएँ हैं तो छह माइनस दो गुना एक सौ अस्सी। यह क्या है? कोणों का योगफल, सभी कोणों का योगफल। ठीक है, इसी प्रकार से तो इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, इससे हम क्या सीखते हैं? चार भुजाएँ हैं तो चार माइनस दो गुना एक सौ अस्सी, पाँच भुजाएँ हैं तो पाँच माइनस दो गुना एक सौ अस्सी, छह भुजाएँ हैं तो छह माइनस दो गुना एक सौ अस्सी। इससे मिलेगा उस बहुभुज के कोणों का योग। अब हमने एक ऐसे बहुभुज के कोणों के योग के बारे में बताना है जिसकी भुजाएँ हैं सात। तो आप लिखो कोणों का योग, क्या फार्मूला था? चार भुजाएँ हैं तो चार माइनस दो गुना एक सौ अस्सी, सात भुजाएँ हैं तो सात माइनस दो गुना एक सौ अस्सी डिग्री। सात माइनस दो होता है पाँच, पाँच को एक सौ अस्सी से गुना कर दिया नौ सौ। इसका मतलब एक बहुभुज जिसकी सात भुजाएँ होंगी उसके सारे कोणों का योग कितना आ जाएगा? नौ सौ डिग्री आ जाएगा। इसी प्रकार से आठ भुजाओं वाले, यदि एक अष्टभुज है तो उसके कोणों का योग कितना होगा? तो फार्मूला क्या है बच्चों? आठ माइनस दो गुना एक सौ अस्सी डिग्री। देखिए आठ में से दो निकाले कितना होता है? छः, आगे है गुना एक सौ अस्सी डिग्री। छः को एक सौ अस्सी से गुना कर दो, अठारह छीके होता है एक सौ आठ, पीछे है शून्य, तो एक हज़ार अस्सी डिग्री। यदि एक अष्टभुज होगा तो उसके कोणों का योग हो जाएगा एक हज़ार अस्सी डिग्री। यदि कोणों की संख्या, सॉरी भुजाओं की संख्या है दस, तो कोणों का योग कितना होगा? कोणों का योग होगा, देखिए चार है तो चार माइनस दो, सात है तो सात माइनस दो, आठ है तो आठ माइनस दो, दस भुजाएँ हैं तो दस माइनस दो गुना एक सौ अस्सी डिग्री। दस माइनस दो होता है आठ, आठ गुना एक सौ अस्सी डिग्री। आठ को अठारह से गुना कर दो तो अठारह आठे होता है एक सौ चौवालीस, पीछे है ज़ीरो, तो ये आ गया चौदह सौ चालीस डिग्री। आप इन्हें गुना भी करके देख सकते हैं, मुझे पहाड़े आते हैं इसलिए मैं सीधा करता जा रहा हूँ, आप इन्हें गुना करके फिर उत्तर निकाल सकते हैं। तो यदि भुजाओं की संख्या होगी n, तो कोणों का योग किसके बराबर होगा? भुजाएं हैं सात तो सात माइनस दो, भुजाएं हैं आठ तो आठ माइनस दो, भुजाएं हैं दस तो दस माइनस दो, भुजाएं हैं एन तो एन माइनस दो गुना एक सौ अस्सी डिग्री। यही एक बहुभुज के कोणों के योग का फार्मूला है कि यदि एक बहुभुज में एन भुजाएं हैं तो उसके कोणों का योग किसके बराबर होगा? एन माइनस दो गुना एक सौ अस्सी डिग्री। ठीक है बच्चों, अगर इसको त्रिभुज पे अप्लाई करें, त्रिभुज में कितनी भुजाएं होती हैं? तीन। तो तीन में से दो निकाला एक, एक गुना एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, तो त्रिभुज के कोणों का योग होता है एक सौ अस्सी, होता है ना बच्चों। तो इसका उत्तर है कि हमारा, इसका मतलब है हमने ये जो क्वेश्चन किया है बिल्कुल सही है। आशा करता हूं ये आपको भी समझ आया होगा। यदि आपसे कोई पूछे कि कोई पांच भुजाओं वाला एक बहुभुज है तो उसके कोणों का योग क्या होगा, तो आप क्या करोगे? पांच माइनस दो गुना एक सौ अस्सी। यदि मैं आपसे पूछूं नौ भुजाओं वाले बहुभुज के कोणों का योग कितना होगा, कोणों का योग कितना होगा, सारे कोणों का योग कितना होगा, तो आप क्या करोगे? नौ माइनस दो गुना एक सौ अस्सी। बारह भुजाएं हैं तो बारह माइनस दो गुना एक सौ अस्सी, अठारह भुजाएं हैं तो अठारह माइनस दो गुना एक सौ अस्सी। ये तो बहुत सरल है। ठीक है बच्चों, आशा करता हूं ये प्रश्न आपको अच्छे से समझ आया होगा।